नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर अरुन भनोट मनिपाल हॉस्पेटल गुडगाओं में एक स्पाइन स्पेशलिस्ट हूँ आज हम एक युवाओं के संबंदित जो आजकल के युग की एक खास समस्या है जिसे हम कम्प्यूटर का युग बोलते हैं उसको रिलेटिड है जिसका नाम है टेंशन नेक सिंड्रोम हम सब देखते हैं कि आजकी डेट में हमारा बहुत सारा काम जो है वो कम्प्यूटर और मोबाइल रिलेटिड है और कई बार युवाओं को अपने स्कूल का काम करने के लिए या यो यंग एडल्ट्स हैं उनको अपनी जौब को लेकर कम्प्यूटर पे काम करते रहना पड़ता है घंटों गंटों और उसके इलावा कभी अपना काम खतम होने के बाद भी मोबाइल पे भी कई बार मेल्स के जवाब देने पड़ते हैं सो जादा तर लोग जो यंग एडल्ट्स हैं वो कम्प्यूटर रिलेटेड काम को लेके बहुत ज़्यादा उसमें इन्वाल रहते हैं जिसकी वजह से कई बार वो अपने पॉस्चर को सही नहीं कर पाते उसका नतीजा यह होता है कि उनके जो गंदे होते हैं या जो कंदों को मसल्स जो जॉइन करते हैं हमारी गर्दन को और बाकी धड़ को जिसे हम ट्रपीजियस मसल्स बोलते हैं या इसकी साथ इसकी जो सहायक मसल्स होते हैं इनके अंदर कॉंस्टेंट आगे जुकी स्क्रीन देखने से या मोबाइल को स्मॉल स्क दर्दन में दर्द, दोनों कंदों में दर्द होना, थकान रहना, या टाइटनेस का महसूस होना, Yeah और कभी-कभी सिर्दर्द भी होना। इस थरह की तकलीफों को बारे में वो बयान करते हैं। कभी कबार ये दर्द बाजू के उपरी हिस्से में भी आ सकता है और तब ये cervical spondylosis या cervical nerve root irritation के साथ confuse किया जा सकता है पर अधिकतर ये tension neck syndrome की category में ही आता है क्योंकि ये clearly postural problem है जैसे कि मैंने पहले ही बताया कि जितना हम scream को आगे जुक के पास से देखेंगे लंबे समय तक देखेंगे उतना ही हमारा posture जो है वो सही रहने की संभावना कम होती जाती है और ऐसी स्थिती में जो हमारे muscles हैं वो constant action में रहने की वज़़ा से spasm में चले जाते हैं अब ये तो हो गया कि ये तक्लीफ है क्या अब इससे बचा कैसे जा सकता है और ठीक कैसे हुआ जा सकता है बचने के उपाए तो वही है जहां पे हमें कारण दिख रहा है मतलब ये कि लंबे समय तक screen का इस्तिमाल करने से बचना screen का और आँखों का या गर्दन का जो distance है वो एक optimum distance तकरीबन देड़ेख फूट के करीब maintain करके रखना जो आपकी screen है वो आपकी आँखों के level पे रहे और आपको नीचे ना देखना पड़े या उपर ना देखना पड़े जिससे कि आपके neck और shoulder muscles spasm में ना जाएं frequent breaks लेना आधे पौने घंटे के बाद अगर संभव हो तो एक दो मिनट का break ले लें तो उससे आपके जो muscles है वो जो release हो जाएंगे उनके उपर जो tightness या spasm आने की संभावना है वो कम हो जाएगी इसके इलावा बीच बीच में थोड़ा सा shoulder shrugging exercise जिसे हम बोलते हैं जैसे shoulder कंदों को ऐसे धीरे से उपर उठा के नीचे करना या गरदन को दाएं और बाएं घुमा के stretch करना या उपर और नीचे घुमा के stretch करना इन सब चीजों से जो muscle spasm में जा रहा है वो spasm में जाने से इसके साथ साथ अगर ये तकलीफ आपको बार बार तंग करती है तो अपने पास के किसी spine specialist के पास जाके इसका diagnosis करवाएं और फिर उसके साथ जैसे भी वो दवाई देते हैं तो दवाई और साथ साथ physiotherapist की सहायता लेके कुछ regular neck and shoulder exercises को follow करें जिससे की इस problem से बच सकते हैं धन्यवाद